दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप इंस्टाग्राम पर फॉलोवर एंड फॉलोइंग की नोटिफिकेशन सेटिंग्स को आप कैसे मैनेज कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इंस्टाग्राम पर आपने किसको फॉलो करा या फिर आपको किसने फॉलो करा है, आप फॉलोवर्स और फॉलोइंग की आपको जो है जो नोटिफिकेशन रहती है आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। कौन कौन सी नोटिफिकेशन आपको इंस्टाग्राम पर शो होनी चाहिए और कौन कौन सी नोटिफिकेशन आप जो है ऑफ करना चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ किस तरीके से आप जो है Instagram follower and following notification settings को आप कैसे मैनेज कर सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपको अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करना है। इंस्टाग्राम ऐप ओपन करने के बाद नीचे की ओर प्रोफाइल ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे, इसके बाद ऊपर की ओर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर गाइस आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो है फॉलोइंग एंड फॉलोअर्स का ऑप्शन यहाँ पर शो करा है। तो सिंपली हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। अब गाइज यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम की फॉलोइंग एंड फॉलोवर नोटिफिकेशन को आप मैनेज कर सकते हो। सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पर न्यू फॉलोवर्स का ऑप्शन यहाँ पर शो कर रहा है। यानी गाइज न्यू फॉलोवर मीन्स आपको जो है इंस्टाग्राम पर कोई भी फॉलो करता है तो अगर आप चाहते हो कि उनकी नोटिफिकेशन आपको शो करे, आपको कोई भी जो है पर्सन आपको इंस्टाग्राम पर फॉलो करता है और आपके इंस्टाग्राम में नोटिफिकेशन में आपको शो करती है, और अगर आप चाहते हो कि वो नोटिफिकेशन शो करे तो आपको ऑन पर क्लिक करना है। और अगर आप चाहते हो कि वो नोटिफिकेशन आपको शो ना करे इंस्टाग्राम पर तो आप इसे ऑफ कर सकते हो। तो फिलहाल गाइज मैं यहाँ पर इसे जो है ऑन कर लेता हूँ। इसके बाद गाइज सेकेंड वाला ऑप्शन है एक्सेप्टेड फॉलो रिक्वेस्ट। यानी गाइज जब भी आप जो है आप किसी को भी इंस्टाग्राम पर फॉलो करते हो, यानी उनके पास जो है रिक्वेस्ट चली जाती है, उनके पास जो है उनका अकाउंट प्राइवेट होता है तो उनके पास जो है रिक्वेस्ट चली जाती है, और जब भी वो आपकी जो है रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करते हैं तो आपको जो है इंस्टाग्राम पर नोटिफिकेशन रिसीव होती है। और अगर आप चाहते हो कि आप किसी को भी फॉलो करो, रिक्वेस्ट सेंड करो और गाइज वो जो आपको एक्सेप्ट करे और आप चाहते हो कि उनकी नोटिफिकेशन आपको शो ना करे तो उसे आप ऑफ कर सकते हो। अदरवाइज़ गाइस उसे आप जो है ऑन कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपने किसी को फॉलो करा, रिक्वेस्ट सेंड हुई है और जब भी वो सामने वाला एक्सेप्ट करेगा तो आपको नोटिफिकेशन मिले तो आप इसे ऑन कर सकते हो। इसके बाद थर्ड वाला ऑप्शन है अकाउंट सजेशन। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको भी इंस्टाग्राम पर बहुत सारे जो है अकाउंट सजेशन में आपको नोटिफिकेशन शो करती है, अकाउंट सजेशन की आपको बहुत सारी नोटिफिकेशन आ रही है और अगर आप जानना चाहते हो कि उसे बंद कैसे करो तो यहाँ पर आपको अकाउंट सजेशन के नीचे ऑफ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप ऑफ पर क्लिक करोगे वो सारी नोटिफिकेशन बंद हो जाएगी। फिलहाल मैं इसे ऑफ ही रखता हूँ। इसके बाद गाइज यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है मेंशन इन बायो, यानी आपके इंस्टाग्राम का जो बायो रहता है, अगर आप चाहते हो कि आपके इंस्टाग्राम का बायो जो है कोई भी ना देख पाए, कोई भी मेंशन ना कर पाए तो इसे आप ऑफ कर सकते हो।
और गाइज अगर आप चाहते हो कि सभी जो आपकी इंस्टाग्राम का बायो देख पाए, मेंशन कर पाए, तो यहाँ पर फ्रॉम एवरीवन आप चूज़ कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों अगर आप चाहते हो कि जिसे आपने फॉलो कराए सिर्फ वही आपके बायो को मेंशन कर सके, तो यहाँ पर इसे आप जो है फ्रॉम पीपल I follow यहाँ पर इस ऑप्शन को चूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से यहाँ पर इंस्टाग्राम की फॉलोअर्स एंड फॉलोइंग सेटिंग्स को यहाँ पर नोटिफिकेशन सेटिंग को अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आप मैनेज कर सकते हो, जिससे कि जो आप चाहोगे वही नोटिफिकेशन आपको इंस्टाग्राम पर रिसीव होगी। तो इस तरीके से गाइस इंस्टाग्राम पर फॉलोअर्स एंड फॉलोइंग की नोटिफिकेशन को आप सेटिंग्स को मैनेज कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।